दुनिया की सबसे सस्ती चीज है मश्वरा एक से मांगो तो हजार देते हैं लेकिन दुनिया की सबसे महंगी चीज है मदद हजार से मांगो तो एक देता है ये दुनिया का कड़वा सच है आप चाहे कितने भी अच्छे बनो या कितने भी इमानदार बनो पर दुनिया तो आपकी एक गलती का इंतजार कर रही है इसलिए यदि आप अपनी जगे पर सही है और कोई आप पर उंगली उठाता है तो उस पर ध्यान ना दें क्योंकि अच्छे लोगों पर वही उंगली उठाते हैं जिनकी आउकाद उनकी बराबरी करने की नहीं होती जिन्दिगी में कभी ये मत सोचिए कि आप कुछ भी नहीं है कभी ऐसा भी मत सोचिए कि आप ही सब कुछ है पर हमेशा ये सोचिए कि आप कुछ तो है जो सब कुछ कर सकता है सुनने की आदत डालो ताने मारने वालों की कमी नहीं है मुस्कुराने की आदत डालो क्योंकि रुलाने वालों की भी कमी नहीं है उपर उठने की आदत डालो क्योंकि टांग फीचने वालों की कमी नहीं है और तारीफ करने की आद़ डालो क्योंकि गल्ती निकालने वालों की कमी नहीं है इस छोटी सी जिंदगी ने एक बड़ा सबक दिया रिष्टे सबसे रखो लेकिन उमीद किसी से नहीं क्योंकि कौन कितना अपना है यह सिर्फ वक्त ही बताता है जब लोग आप से पूछने लगें कि आप क्या करते हो तो समझ जाना कि हिसाब लगाया जा रहा है कि आपको कितनी इज़त देनी है कोहरे से आज एक बात सीखी मैंने जब जिंदगी में कोई रास्ता ना दिखाई दे रहा हो तो बहुत दूर तक देखने की कोशिश बेकार है धीरे धीरे एक एक कदम चलो रास्ता अपने आप मिल जाएगा यदि लाग कोशिशों के बावजूद वह ना मिले जो आप चाहते हो तो उससे नाराज ना होना क्योंकि हिश्वर वह नहीं देता जो आपको अच्छा लगता है बलकि वह देता है जो आपके लिए अच्छा होता है हमेशा ये बात याद रखना कि जल्दी मिलने वाली चीज़ें ज्यादा दिन नहीं टिकती और जो चीजें ज्यादा दिन चलती हैं वो जल्दी नहीं मिलती लगातार हो रही असफलताओं से निराश नहीं होना चाहिए क्योंकि कभी-कभी उच्छे के आखरी चाबी भी ताला खोल देती है ये सोच है हम इंसानों की कि एक अकेला क्या कर सकता है पर देख जरा उस सूरज को जो अकेला ही तो चमकता है दोस्तों हमेशा सही वक्त का इंतजार करना चाहिए और सब्र के साथ काम लेना चाहिए क्योंकि माली यदी किसी पेड को सो घड़ों से पानी दे भी दे तब भी फल मौसम आने पर ही लगेगा अभी वक्त है मुसीबतों का मुझे और आज माने दो पैरों तले रोंद दूंगा मैं परिशानियों को जरा मेरा वक्त तो आने दो दोस्तों हमेशा अपनी काबीलियत पर भरोसर रखिये क्योंकि कागज अपनी किस्मत से उड़ता है लेकिन पतंग काबीलियत से इसलिए अगर किस्मत साथ ना भी दे तो काबीलियत जरूर साथ देती है जीवन में सबसे कीमती चीज जो है वह समय एक साल की कीमत उससे पूछो जो फेल हुआ हो एक महीने की कीमत उससे पूछो जिसने पिछले महीने तनखा ना पाई हो एक हफ़ते की कीमत उससे पूछो जो पूरे हफ़ते अस्पताल में रहा हो एक दिन की कीमत उससे पूछो जो सारा दिन भूखा रहा हो एक घंटे की कीमत उससे पूछो जिसने किसी का इंतजार किया हो और एक मिनिट की कीमत उस से पूछो जिसकी ट्रेन एक मिनिट से छूट गई हो और एक सेकंड की कीमत उस से पूछो जो दुर खटना से बाल बाल बचा हो दोस्तो कुवे का पानी सभी फसलों वो एक समान मिलता है लेकिन फिर भी करेला कड़वा बेर मीठा और इमली खट्टी होती है ये गलती पानी की नहीं बलकि बीच की है उसी तरह उपर वाला सभी के लिए एक सा भाग की लिखता है लेकिन दोश हमारे ही करमों का है दोस्तों ये जीवन एक खेल का मैदान है जिस तरह खेलों में जीतने के लिए संघर्ष करना पड़ता है वैसे ही जीवन में सफलता पाने के लिए परिश्रम आवश्यक है इसलिए कठेनाईयों से घबराईये मत, हार मत मानिये बस सकारत्मक सोच के साथ अपने लक्ष की तरफ बढ़ते रहिए अगर इस वीडियो में कही गई बातों से आप सहमत है तो इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए और हमारे फेस्बुक पेच को लाइक कीजिए मैं मिलूँगा आपसे अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्मकूर्जा को भर दे और आपको दिखा है एक नई दिशा सुनते रहिए मन की आवाज